नमस्कार बहुत स्वागत है आपका बिहारी नीज में मेरतन सेन भारती अज़ हम बात करेंगे एक ऐसी योजना के बारे में जिसमें हर किसी को मुनाफ़ा होने की बात बिहार सरकार की तरफ से कही गई है और यह बात है मचली पारण कर रहे लोगों के तलाव उडाही करने को तलाव के बिकास बजिरनोधार योजना के तहट 11 करोड रुपे से अधिक खर्च करेगी इसके तहट तलावों की उडाही एवं मतस्य बीज हैच्री के निर्मान पर मचुवारों एवं मतस्य पालकों को 50 फिर्दी के सबसीडी दी जाएगी इसकी खास बात यहा है कि योज के अफसर को महिया कराना है राजबासियों को मचली की जरूरत को पूरा करना है पस्वे मतस्त संजादन विभाग का मानना है कि बदलते मौसम के कारण तलावों पाने घटने से होने वाले नुक्सान की भरपाई भी करना है इस योजना की खास बात यह है कि परमपरिक तरी जीरो चार एक जल छेतर का तलाव है लाव लेने के लिए पस्व पालक एवा मतस्त संसादन विभाग के चार सितंबर तक आवे दन मंगे गए हैं इस योजना को लेकर पस्व एवा मतस्त संसादन विभाग की मंतरी मुके सहनिन पताधिकारियों को छेतर में जाकर मतस्त क्र परसार पता अधिकारियों की काज परनाली पर असंतोस पर कट करते हुए कहा कि अधिकारी छेतरी अस्तर पर प्रवार के प्रखंडों को पूर्ण जानकारी रखें विभाग के सभी योजनाओं तथा बंदोबस्ती काज पारदर्सी तरीके से करने की भी उन्होंने नसीहत द आधिक्तम सात लाख रुपय तक का मतस्य वीभाग अनुदान देगा नया तलाभ खुदाने वाले अनसूचित जाती एंवम आवेदन देना होगा आवेदन मिलने के बाद विभागे पताधिकारी मौके पर जाकर जमीन के रकवा की जाच करेंगे अगर सब कुछ सही मिला तो आवेदन को चैनित कर अनुदान देने की परकिरिया सुरू कर दी जाएगी नए तलाब मिलने के लिए क्या के जरूरी सबसे पहले आप जिला मतस्य विभाग को एक आवेदन के साथ में जमा करना होगा जमीन के कागज की च्छाय प्रति जिसमें दो हेक्टेर में नया तलाब बनाने के लिए मिलेगा अनुदान समान बर्क के लिए अधिक्तम साथ लाख रूपे तक का अनुदान देने की बात कि मतस्य के यानि मशलिभ पालन के लिए तलाव की उढ़ाही करने को ले कर भी कर देगा विहार और वियासा चल्वाद के लिए ब driving रहें विहारी नियूज के साथ मुझे दीजिए अजाज़त धन्यवाद